क्या आपको लगता है कि इलेक्शन में फाइदा लेने के लिए चांद बूच कर यह अटेक करवाया गया था? नहीं अटेक तो नहीं कराया गया था, मैं ऐसा गलत चार्ज नहीं लगा सकता हूँ. अटेक तो यह पाकिस्तान स्पोंसर्ड टेरिस्ट का ही किया हुआ था, हमारी तो गलतियां थी, हमारी आप समझें के हमने जो इंतिजाम होने चाहिए थे वो सब नई किये थे, उन्होंने एरक्राफ्ट मांगे थे, जो आसान मेरे से मांग लेते तो मैं दे देता, उन्होंने हूम मिनिस्टी से मांगे चार महीने तक, according to भासकर में न्यूज है वो, चार महीने तक वो चिठी पड़ी रही, कोई जवाब नी दिया, उनको जहाज नी दिये, फिर वो सडक से आए, फिर वो सेनेटाइज नहीं हुआ हुआ था रूट, जहां वो हुआ है, घटना हुई ह हमाँ दस किलो मीटर में, दस जगह लिंक रोड आके जूडती है, कोई भी मेंड नहीं थी, मैं गया था ले दिन, कहीं भी कोई जिपसी नी खड़ी थी रोकने के लिए, को बें अंदर मताऊ, नियम यह है कि जब यह चला जाता है कारमा, तब लोग सड़क में घुषते है, वहाँ सब फ्रीली घुष गया जिसने मारी गाड़ी, वो हमारी गलतियां, इसमें जो मैंने कहा है, उसको ठीक से समझ लें, मैंने प्रधान मंत्री जी ने जब मेरे से पूछा, वहाँ कॉरवेट पार्क में वो शूटिंग करा रहे थे, निकल के कि सत्पाल क्या हुआ, मै तो बहुत दुखी हूँ, चुके ये हमारी गलतियों से हुआ, और अगर हम जहाज दे, और भी कई गलतियां पर अभी तो मैं जहाज वाली आपको बता देता हूँ, तो उन्होंने कहा कि तुम अभी चुपर हो, मैं दिली आ रहा हूँ, तब करेंगे कुछ, फिर उसमें कहते हैं, तो मैंने तो उसी दिन कहा था, और प्रधान मंतरी जी ने भी मुझे आगे बोलने को मना किया, और नेशनल सिकुरिटी एडवाइजर ने भी फॉन करके कहा, कि सत्पाल भाई, आपका दो जगे, दो जगे मेरी वो आ गई थी, बीट मैंने दे दी थी, तो उन्हो प्राइद इसलिए कि हम उसका राजनेती को फ्योग कर सकते थे, वो किया हमने, लेकिन आप तो LG थे, पोलिस और CRP तो आप भी को रिपोर्टिंग करती, उस समय कर रहे थी, मैं LG नहीं था, मैं LG था, मैं करनर था, फुलिस लेजिट, और CRP कभी हमको अपने मुवमेंट रि आपको PM साब में बना कर दिया कि आप बोलेंगे नहीं, तो आप क्यों बोल रहे हैं, अभी कहां बोल रहा हूं मैं, बता रहे हैं यह यह तो मैं तब भी बता रहा था, यह लापरवाई थी बड़ी, बहुत बड़ी लापरवाई थी, हमारी सबकी थी, मैं भी, मेरी भी है, सब की है, आपने पब्लिक ली क्यों नहीं कहिए जीश, पब्लिक ली कहा ना मैंने, अतना खुल कर आप उस पर बोल नहीं पा रहे थे, किसान आंदोलन के दौरान आप सरकार को गेरना सुरू कर चुके थे, किसान आंदोलन पे तुम्हें खुल के बोला, इस पे मैं का मामला था, और अगर प्रधान मंत्री किसी भी कारण से आपको कहते हैं, कि आप इस पे मत बोलिये, तो आपको उतना लिहास तो करना पड़ता है, कोन मैं कभी नहीं था, मैं कभी छुक नहीं, मुझे कहा गया था, कि अगर तुम किसानों पे नहीं बोलोगे, तो राश य जवानों की जिन्दगी तो उस वक्त वापस नहीं आ सकती थी, मुझे यह पता चला कि उसमें जाँच हो रही है, मुझे लगा कि इसमें रेस्पोंसबिल्टी फिक्स होगी, जो कभी नहीं हुई पर मैं जब था, तो मुझे पूरे टर्म में एक गोली नहीं चलानी पड़ी, इन तीन चीफ इनिस्टर्स को मैंने गिरफतार किया, कुट्टा भी नहीं भूंका, कोई शोर शराबा, कुछ नहीं हुआ, तब बिलकुल अमन चैन था, और टेर्रिस्ट भी श्रीनगर में आत करते हुए डरते थे, अब तो शेन अगर में आके CRP पर हमला करते हैं, अब इसमें इसा कुछ नहीं है, चुके CBI का समन कोई मुझे नहीं आया है, कि मैं किसी चीज में नोल्ड हूँ, मैंने किसी मामले को खोला था, कि इसमें कुछ गड़वर थी, उसकी जांच हो रही है, उसमें मेरे से कुछ जानकारी लेने के लिए मुझे कहा गया है कि आप अविलेबल होगे क्या, वो मेरे घर पर आ रहे है, मुझे कहीं बुलाया नहीं है, तो अभी आप से कुछ लोग संगठना के लोग मिलने आ रहे थे दिली में, उनको भी कृफतार किया गया था, और आ हरियाना और यूपी में है, खाप है हमारे हाँ, तो हरियाना की खापों ने ये कहा था कि एक दिन हम आ के आपको, आप किसानों के लिए लड़े थे, अब आप लड़ रहे हैं, तो हम आपको साहता करने के लिए आ रहे हैं, तो मैंने उनको कहा कि फलन तारीक में आ जाईए, मेरे घर पे इतनी जगह नहीं थी, वो लोग हो रहे थे, करीब सतर खापों के लोग थे, तीन सो चार सो के करीब तो मैंने उनको सामने एक एरिया है, उसका सेक्टर बारा है, इसका आरके पुरम का, वहां उनके खाने का इंतजाम कराया, शामिया ना लगवाने लगे, तो मैं घर पे तैयार ही हो रहा था, तब मुझे खबराई के पुलिस पहुँच गई हैं, और पुलिस कह रहे हैं, कि और भुषाण कि यह नहीं होने कर सकते हैं, मैं गया तो पुलिस के बड़े अफसर भी थे, DCP, ACP, और उनको सब हमें हमे होकुच है, आपका यह नहीं नहीं होने देंगे, आझा भई क्यों नहीं होने दोगे, खाना ही तो बना रहे हैं, खाना तो कहीं भी बना के, नहीं ये डीडिये का पार्क है आपने इजाज़त में लेता तो देते नहीं तो मैंने कब तुम फजीता करना चाहते हो तो करो चलो मैं चलता हूं थाने में बनेगा हमारा खाना तो हम सब वाक करके थाने में चलेगे और फिर वहीं खाना बना वहीं खाया फिर उन्हों माफी मांग फिर उनों ने यह भी दिया प्रेस को परकाई को करने कभी उनको वह किया वुन domainsा को लेकर अभी शरकार से आपकी कोई मांग है यह मैंने तो इक जो बडा इंट्रू था अक्यले पुलुआवां पे नहीं किया था मैंने वोstore झान को मिनिट का इंट्रू था उसमें एक साधरन तोर पे जिकर कर दिया था कि ऐसा हुआ था सरकार जाने अपना काम उनकी ड्यूटी है वो अब मैं किसी पार्टी में नहीं जाओंगा ना मैं कोई चुनाव लड़ूगा प्या मोधी के खिलाब वीपक्स में प्रांट फुखने हैं काम कर दो मैं तो नहीं फूंक रहा है प्रांट वीपक्स खुद चाहेगा तो फूंक जाएंगे वीपक्स कुछ सिर्फ इतना करना है कि एक उम्मीदवार के मुकाबले एक उम्मीदवार खड़ा कर दो मोधी जी विल भी नो वेर उसी में हार जाएंगे लेन क्या ही संभव है संभव है संभव है तो मुझे लगता हुआ पड़ा है कौन है चेहरा नहीं होता है इसमें चेहरा तो देखो जब जमता तै करती है, हटाने का तो तो हटा देती, बाद में हो जाएगा जो जिसको गो करेंगे लोग इस मुद्दे को लेकर किस तरह का नजरिया आप रखते हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे थाइलेंड वाली वाद मुझे मालूम नहीं है क्या है अग्जाक्लि सराजस्तान में आप भूम रहे हैं, आप चुनाव भी है, आपको क्या लग रहा है इस बात, किसका पलड़ा भारी हो सकता है कुछ चुनाव में कोई भाविश्वानी नहीं की जा सकती, जनता जनारदान है पता नहीं किसका पलड़ा भारी कर दे, किसका नीच जाएगे तो आप से ब्यानना चाहता हूँ, मैं क्या हाल है, मेरा फीड़बेक मेरे साथ है, उसको मैं भी आप से शेयर नहीं करूंगा, और एक दिन में राजनीती बदलती है आप ने एक जगे का था कि अधी वसंदरा राजे उमिद्वार हो तो बीजेपी जी सकती है जब आप सकते हैं परदान मंतरी के लिए कहा पुलवामा को लेकर जो कहा आम तोर पर अगर इस तरह का बयान आता तो उस पर काफी माहोल बनता, काफी लोगों में चर्चा बनती लेकिन मैं इस आपके इंटर्वी पे बात बिलकुल नहीं करी है ना परदान मंतरी को जवाब दे रहे ना प्यमों ने कोई उसके उपर इसपश्टी करन दिया है क्या लगता है आपको जब आप इस तरह की स्थिती देखते हैं कि इतनी बड़ी बात बोलने के बाता मेरी जानकारी ये है, देखे, शोशल मीडिया ने तो कोई कमी नहीं किया, मेरी जानकारी ये है कि उसी शाम प्येमों में भुला के, नेशनल मीडिया के इंपॉर्टन लोगों को जो कह दिया गया था कि एक लाइन नहीं जानी चाहिए, और आठ दिन से अतीक चल दा है, ये न उठाया, बिना युद के नोजवानों की जो है, शाहादते हो रही है, उसको लेकर आप क्या सोचते हैं, क्या सरकार गंबीर है, क्या कुछ कर रहे हैं? नहीं उसमें तो जो करना चाहिए, वो नहीं कर रही है, मैं तो सबसे पहले तो ये जो इन्होंने शुरू किया है, अगनी वीर, मैं इसका अलोचा कूँ, ये गलत है, ये फोज को खतम करने का, दो साजिशें हैं सरकार की, खेती खतम कर दो, खेती को बिना मुनाफे की कर द दो, इसी तरह से इनके बच्चे फोज में जाते थे, फोज को निगर ठक कर दो, अब ये बताए, ये चार साल के लिए कौन अपनी जाम देने जाएगा, मजबूरी में नोकरी के लिए वो चला जाएगा, पर उसमें वो जजबा होगा क्या जो होता है,